What is health psychology? Health psychology है क्या? हमारी हेल्थ के ऊपर साइकोलॉजिकल फैक्टर का क्या इफ़ेक्ट है, यही है HEALTH Psychology। मतलब स्ट्रेस का, एंजाइटी का, ये सारी चीज़ें हमारी हेल्थ को कैसे इम्पेक्ट डालती हैं, हेल्थ के ऊपर क्या इम्पेक्ट डालती हैं और कैसे हम इन्हें ठीक कर सकते हैं। तो HEALTH Psychology फोकस करती है किस चीज़ पे? On the role of psychological factors जैसे कि stress and anxiety in the development, prevention and treatment of illness. कोई भी बीमारी को बढ़ने में भी रोल है, तो मतलब एंजाइटी है, स्ट्रेस है, तो इलनेस हमारी बॉडी में डेफिनेटली आ जाएगी। उसे कम करके हम उसे रोक भी सकते हैं और ट्रीटमेंट में भी ये हेल्प कर सकती है Psychology। मतलब हमारी जो Psychology है, मेंटल Psychology है, हमारी जो थिंकिंग है, वो उस चीज़ का हमारी हेल्थ के ऊपर डायरेक्ट इफेक्ट पड़ता है, बीमारी करने में भी और उसे ख़त्म करने में भी। HEALTH Psychology एक्सप्लोर करती है how behaviour, thought and emotions impact करते हैं हमारी फिजिकल हेल्थ को। HEALTH Psychology का एरिया यही है कि हमारा जो थिंकिंग प्रोसेस है, हमारी जो थॉट है, हमारे जो इमोशंस है, वो उन सब चीज़ों का हमारी बॉडी के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ता है, हमारी फिजिकल हेल्थ का क्या इफेक्ट पड़ता है। मतलब हमारी जो इमोशनल सिचुएशन है, हमारे जो इमोशंस हैं, हमारी जो मेंटल सिचुएशन है, उसका हमारी फिजिकल हेल्थ पे क्या इफेक्ट पड़ता है, और डेफिनेटली डायरेक्ट इफेक्ट पड़ता ही है। तो HEALTH Psychology इस चीज़ फोकस करती है कि कितना इम्पेक्ट है हमारी मेंटल हेल्थ का हमारी फिजिकल हेल्थ के ऊपर। हेल्थ साइकोलॉजिस्ट जो हैं वो फोकस करते हैं on the stress, coping mechanism, adherence to the medical advice and the mind body connections. Mind का बॉडी के साथ कनेक्शन है तभी इफेक्ट पड़ रहा है। मतलब हमारा अगर हम सोचते रहेंगे चीज़ों को तो वो डेफिनेटली वो हमारी बॉडी भी उस तरह से रिस्पॉन्स करेगी। हम सोचेंगे हमें हमारी तबीयत ख़राब है तो डेफिनेटली वो बॉडी भी उस तरह से रिएक्ट करेगी। मतलब बीमारी को करने में भी और उसका इलाज करने में भी जो हमारे थॉट है, जो हमारे इमोशंस है, उसका इम्पैक्ट पड़ता है बॉडी के ऊपर। तो साइकोलॉजिस्ट यही फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं कि क्या इम्पैक्ट पड़ता है और उससे कैसे सॉर्ट आउट कर सकते हैं, क्या कनेक्शन है माइंड और बॉडी के बीच में। तो ये सारी स्टडी होती है HEALTH Psychology में। तो HEALTH Psychology मतलब जो मेंटल प्रोसेस है, जो थिंकिंग है, जो थॉट है, जो इमोशंस है, उन सब का क्या इम्पेक्ट है हमारे फिजिकल हेल्थ के ऊपर। अगर है तो उसे कैसे हम पॉजिटिव वे में यूज कर सकते हैं, और ठीक जो माइंड और बॉडी का कनेक्शन है उसे समझने में भी हेल्थ साइकोलॉजिस्ट का इम्पोर्टेंट रोल है।